solvation का conjugate base पर stabilizing असर हो सकता है तो अगर हम पानी को देखें तो ये पानी का एक molecule है अगर पानी अपना ये proton अतिया कर देता है तो पीछे oxygen पर ये जामनी वाले electrons रह जाएंगे जिसके वज़ा से oxygen पर negative 1 formal charge जा जाएगा और हम पानी का conjugate base बना देंगे जो के hydroxide anine होगा यानि के पानी का conjugate base hydroxide anine है hydroxide anine हमारे solvent से stable बन सकता है तो अगर हमारा solvent पानी है तो अच्छे चले रुखें मैं यहाँ पानी के चंद molecules बना देती हूँ तो ये पानी का एक molecule है और मैं पानी का एक और molecule यहाँ बना देती हूँ हम जानते हैं कि पानी polar solvent है ये एक polar molecule है oxygen के पास partial negative charge है और hydrogen के पास partial positive charge है इसकी वज़ा ये है कि oxygen hydrogen के मुकाबले में ज्यादा electro negative होता है अब हमारे पास एक ऐसी सूरते हाल है जहां मुखालिफ या opposite charges एक दूसरे को अपनी तरफ खींचते है या attract करते है पानी में मौझूद partial positive hydrogen hydroxide में मौझूद negatively charged oxygen की तरफ attract होता है लहाज़ा इन दोनों मुखतले charges के दर्मियान एक attractive force पाई जाती है और वो attractive force hydroxide anion पर मौझूद negative charge को stabilize करने में मदद करती है यानि इसको मुस्तेकम करने में मदद करती है तो यहाँ पर हमारे पास पानी का एक और molecule मौझूद है यानि एक और partial positive और partial negative charge यानि यहाँ हमारे पास एक और attractive force है जो के hydroxide anion पर मौझूद negative charge को stabilize करने में मदद करेगी तो इसका मतलब यह हुआ कि जितने ज्यादा पानी के मॉलिक्यूल्स आपके पास होँगे, जितने ज्यादा सॉल्वेंट के मॉलिक्यूल्स आपके एनाइन को हल कर रहे होंगे, इतना ज्यादा स्टेबल आपका कॉंजुगेट बेस होगा. अब अगर हम यहां मौजूद इन 4 कंपांस को देखें तो पानी के पास मौजूद इस प्रोटान की Pka value तकरीबन 15.7 है एतनॉल के पास प्रोटान की Pka value तकरीबन 16 है आइसो-प्रोपनॉल के पास 17 है और टर्ड ब्यूतनॉल के पास 18 है लेहाज जितनी कम PKA value है इतना ज्यादा acid ताकतवर होता है तो इन सब में से सबसे ज्यादा ताकतवर acid पानी है जोके पानी की PKA value सबसे कम है अगर पानी ताकतवर acid है तो इसका मतलब यह हुआ कि इसका conjugate base लाजमी तोर पर सबसे ज्यादा stable होगा तो hydroxide anine हमारे conjugate bases में से सबसे ज्यादा stable होता है इसकी वज़ा यह है कि हम hydroxide anine के गिर्द बहुत ज्यादा पानी के molecules fit कर सकते हैं hydroxide anine stabilize होने में बहुत अच्छा होता है और यह सब जिस वज़ा से होता है इसे steric hindrance कहते हैं तो इस negative charge वाले oxygen के साथ जुड़ा हुआ हमारे पास यह चोटा सा hydrogen मौजूद है चले अब दूसरे conjugate bases को देखते हैं तो यह ethoxide anine है जो कि ethanol का conjugate base है यहां हमारे पास यह CH2 है और फिर यह CH3 है CH2 और CH3 इस hydrogen से ज्यादा जगा ले रहे हैं तो जैसे जैसे हम नीचे जाएंगे हम देखेंगे कि यहाँ ज्यादा steric hindrance है यहाँ मौजूद यह carbon hydrogen से जुड़ा हुआ है यह CH2 और CH3 से भी जुड़ा हुआ है तो इसके रास्ते में हमारे पास बहुत सारी चीज़े हैं अब हमारा यह आखरी conjugate base यह third butoxide N9 कहलाता है यहाँ हमारे पास carbon CH3 CH3 और CH3 से जुड़ा हुआ है लहाँ यहाँ इसके रास्ते में आने के लिए और बहुत सी चीज़े मौजूद है तो यह steric hindrance कहलाता है यह बड़े बड़े groups in solvent molecules को हमारे conjugate base से मिलने नहीं देते यहाँ कहले के interact नहीं करने देते तो अगर मैं यहाँ पर पानी का एक molecule बनाऊँ तो यहाँ कुछ stabilization मौजूद होगी है न हम जाते हैं कि oxygen partial negative charge है और हम यह भी जाते हैं कि hydrogen partial positive charge है तो इन charges के दर्मियान हमारे पास कुछ attractive forces मौजूद होंगी जो कि हमारे conjugate base को stabilize करने में मदद करेंगी लेकिन मसला यह है कि यहाँ मौजूद यह बड़े बड़े groups बहुत सारे पानी के molecules को इन conjugate base को stable करने से रोकेंगे तो इसका मतलब यह हुआ कि third butoxide anion सबसे कम stable conjugate base होगा अब जैसे जैसे हम उपर जाएंगे तो हम यहाँ steric hindrance में कमी देखेंगे हम यहाँ तीन बड़े methyl group से दो बड़े methyl group पर आए फिर यहाँ दो बड़े methyl group से एक methyl group पर आए और फिर आखर में सिर्फ hydrogen रह गया लहाज़ा यहाँ हम steric hindrance में कमी ला रहे हैं हम यहाँ अपने solvent की anion को हल करने की या solvate करने की सलाहियत को बढ़ा रहे हैं इसलिए हमारे solvents में सबसे ज्यादा stable hydroxide anion है अगर यह anion सबसे ज्यादा stable है तो इसका मतलब यह हुआ कि बहुत ज्यादा इमकान है कि पानी अपना proton डोनेट कर दे और इसी वज़ा से हम यहाँ Pka value सबसे कम देख रहे हैं क्षबड़ी आपी